जेकेपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आज jkp border battalion का रिज़ल्ट आया है, जिसके बारे में अभी से लगभग दो ढाई घंटे पहले हम आपको बता चुके थे और कहा गया था आपको कि जितने भी पीडीएफ हैं, जिसे जम्मू की सिलेक्शन लिस्ट है, चाहे वो वेटिंग लिस्ट है, चाहे किसी भी डिस्ट्रिक्ट की है, वो सभी हमने उसी टाइम पर टेलीग्राम पर शेयर कर दी थी, तो आपने वहाँ से जाके ज़रूर डाउनलोड करे होंगे जिनको भी प्रॉब्लम वगैरह आ रही होगी। फिलहाल यहाँ पर कुछ डाउट्स देखने को मिल रहे हैं, हम वो डिस्कस कर लेंगे। उससे पहले एक बार फिर से जिनका भी नाम सिलेक्शन लिस्ट में आया है उन्हें हमारी तरफ से कंग्रेचुलेशंस, आपने मेहनत करी थी तो आपका नाम सिलेक्शन लिस्ट पर आ गया है। अभी मैक्सिमम कैंडिडेट्स ऐसे भी हैं जिनका नाम सिलेक्शन लिस्ट में नहीं आया, ना ही वेटिंग लिस्ट में आया है, तो वो थोड़ा सा भी सैड वगैरह होंगे। बट फिलहाल यहाँ पर एक एनसीसी वाले कैंडिडेट्स का इशू आ रहा है, जहाँ पर दो स्टूडेंट्स के मेरे पास मैसेजेस आए। अभी हो सकता है और भी आए होंगे, मैंने चेक नहीं करे, बट जस्ट अभी दो स्टूडेंट्स के मैसेजेस सामने आए जहाँ पर कहा गया कि हमने एनसीसी का फॉर्म सबमिट करवाया था, सब कुछ फॉर्मेलिटीज़ पूरी करी है, बट हमें एनसीसी के मार्क्स नहीं मिले, जिसकी वजह से हम इस सिलेक्शन लिस्ट पर नहीं आ पाए हैं। अब क्या और भी कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके साथ ऐसा हुआ कि उनके एनसीसी के मार्क्स यहाँ पर ऐड नहीं करे गए हैं, या किसी की कैटेगरी ना ऐड करी गई हो, कुछ ऐसा जिसकी वजह से उनके नंबर कम आ गए हों, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हो सकता है ये वीडियो, जैसे मैं आज रात को ग्यारह बजे अपलोड कर रहा हूँ, तो हो सकता है वीडियो आप कल सुबह बारह बजे या कल दिन को दो बजे देखोगे, तो हो सकता है तब तक कोई ना कोई सोल्यूशन आपको मिल गया हो। तो अगर आप में से किसी को सोल्यूशन मिल गया होगा इस चीज़ का, तो आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, ताकि जो भी बच्चे टेंथ से इस टाइम पीरियड पर इन मार्क्स को लेकर हमारे मार्क्स कम है, कैसे बढ़ाने, क्योंकि जो आपके सामने रिजल्ट वगैरह आया है, यहाँ पर डायरेक्ट सिलेक्शन लिस्ट दी गई है, बच्चों के नाम में डिटेल्स हैं, मतलब कुछ ऐसा नहीं कि जहाँ पर डिटेल में बताया हो कि भाई ये हमारा ईमेल है, ये मोबाइल नंबर है, या ये कॉन्टैक्ट आपको करना है अगर किसी भी तरह की प्रॉब्लम आप फेस करते हो, तो इस तरह की डिटेल्स कुछ देखने को मिल नहीं रही है। तो अभी कुछ कंफर्मेशन है नहीं, अगर किसी के पास आइडिया, किसी को नॉलेज है इस बारे में कि वो कैसे इनकी हेल्प कर सकते हैं, तो वो ज़रूर हेल्प कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कितने कैंडिडेट्स ऐसे जो ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, उनके मार्क्स नहीं ऐड हुए या कैटेगरी वगैरह नहीं ऐड हुई है। तो क्या वो मैक्सिमम कैंडिडेट्स हैं, फिर दो तीन कैंडिडेट्स ही ऐसे हैं जिनके साथ ऐसा वगैरह कुछ देखने को मिल रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एक तो ये हो गया आपने एक दूसरों की हेल्प करनी इस टाइम पीरियड पर। हो सकता है कि इनके अगर एनसीसी वगैरह के जो मार्क्स ऐड हो जाए तो उनका नाम भी सिलेक्शन लिस्ट में आ सकता है। दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे यहाँ पर कि एक स्टूडेंट्स ने कहा कि सर हमारे मार्क्स कितने हैं वो मुझे पता नहीं लग रहे, तो देखो यहाँ पर एक सिलेक्शन लिस्ट है, इनमें उन्हीं का नाम होगा जो सिलेक्ट हुए हैं, इनमें उन्हीं का नाम होगा जो वेटिंग लिस्ट में है, जो ना ही सिलेक्शन लिस्ट में ना ही वेटिंग लिस्ट में, उन सभी का नाम आपको इस रैंक वाइज मेरिट लिस्ट में देखने को मिलेगा। आप चाहे सिलेक्ट हुए या नहीं हुए, आपके कितने मार्क्स आए थे एग्जाम में, आपकी कैटेगरी क्या थी, वो लगे नहीं लगी, वो सारी डिटेल्स आपको इस रैंक वाइज मेरिट लिस्ट में देखने को मिलेगी, आप यहाँ पे जाके देख सकते हो।
और लास्ट में बात करना चाहूँगा उन सभी कैंडिडेट्स की जिनका नाम सिलेक्शन लिस्ट में नहीं आया, ना ही वेटिंग लिस्ट में आया और वो अपसेट भी है क्योंकि उन्होंने मेहनत वगैरह करी थी। तो उनको मैं यही बोलना चाहूँगा, ये एंड नहीं है आपके लिए, अभी आगे और भी कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। बस अब इस बात को बार बार सोचने से कि भाई मेरा नाम लिस्ट में नहीं आया, ये सोचो कि अपने मिस्टेक्स कहाँ करी हैं, एफर्ट्स कहाँ पर आपने कम लगाए। और दूसरी बात आपको ये सोचने की अब मेरे पास आगे क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मैं आगे क्या क्या कर सकता हूँ। जैसे अगर एग्जांपल के तौर पर आपको बताऊंगा कि आप जैसे S S C M T S अगर आपकी एज लिमिट है उस कैटेगरी में, तो S S C M T S tenth pass vacancy से अभी भी फॉर्म लग रहा है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। C R P F head constable वाली जो वैकेंसी जिनके बारे में आज बताया था, उनकी एज लिमिट एक्सटेंड करी गई, पहले अठारह से पच्चीस साल तक थी, बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हो, अब वो अठारह से लेकर अट्ठाईस साल तक कर दी गई है, आप वहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। कुछ स्टूडेंट्स ने कहा ये फेक है, ऐसा कुछ नहीं है, तो उनको मैं बोलना चाहूँगा आप सी आर पी एफ की ऑफिशियल वेबसाइट में जाओ, वहाँ पर आपको एक्सटेंशन का नोटिस देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। बारहवीं पास हो, अठारह से लेकर अट्ठाईस साल तक एज लिमिट, आप वहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हो। इस तरह के और भी कई सारे जॉब अपडेट्स जो टेंथ पास होते हैं, ट्वेल्थ पास होते हैं, ग्रेजुएट पास होते हैं, हम इसी यूट्यूब चैनल पर आपके लिए लाते रहते हैं। तो अभी और भी कई सारे जॉब अपडेट जो ऑलरेडी बता चुका हूँ, आप वो भी वीडियोस देखो, आप कहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, एक एम सेट करो, किस किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आपको अवेलेबल हैं, उसके हिसाब से आगे की तैयारी करना स्टार्ट करो, बजाय ये सोचने की मेरा मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया। अगर इसमें आपको कुछ सोचना तो ये सोचो आपने कहाँ पर मिस्टेक करी, उनको मिस्टेक्स कैसे ठीक करना है, आने वाले टाइम पे इन गलतियों को कैसे यूटिलाइज करना है, इनकी हेल्प से कैसे सिलेक्शन वगैरह लेनी है, इन बातों पर ध्यान देना होगा। बाकी अगर आप चाहते हो कि आपको समझ नहीं आ रहा है पास किस किस तरह के ऑप्शंस अवेलेबल है, आप क्या कर सकते हो, ज़्यादा स्ट्रेस वगैरह हो, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। Jklatestinfo के नाम से हमारा Instagram अकाउंट है, जिस यूट्यूब चैनल पर ये वीडियो बनाई जा रही है Jklatestinfo के नाम से, इसी नाम से हमारा Instagram अकाउंट भी है, हमारा फेसबुक पेज भी है, आप हमें मैसेज कर सकते हो, हम ट्राई करेंगे आपको कोई बेस्ट सोल्यूशन प्रोवाइड करा जाए। फिलहाल करेंगे वीडियो को एंड, मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद। और एक बार फिर से वो सभी कैंडिडेट्स एस्पिरेंट्स जिन्होंने मेहनत करी है, जिनका नाम इस सिलेक्शन लिस्ट में आया है, उनको और उनकी फैमिली को हमारी तरफ से कंग्रेचुलेशंस। Thank you.